हरियाणा विधानसभा चुनावों के लिए सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवारों की अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी। इस लिस्ट के जारी होती ही हरियाणा भाजपा में अब भगदड़ मच गई है। दरअसल भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष से लेकर पार्टी के उपाध्यक्ष और कई पूर्व विधायकों ने भी अपने पदों से इस्तीफा दे दिया है। इनमें से कुछ के विपक्षी कांग्रेस में शामिल होने की भी चर्चा है। अब तक जिन लोगों ने इस्तीफे दिए हैं, उनमें भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व विधायक सुखविंद्र सिंह शिवरान भी शामिल हैं। उन्होंने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। कार्यकारिणी सदस्य सीमा गोबीब बीप दे दिया है। बताते चलें कि भाजपा किसान मोर्चा charkhi dadri के जिला अध्यक्ष विकास उर्फ भल्ले चेयरमैन ने भी इस्तीफा दे दिया है। महम से भाजपा की टिकट के दावेदार शमशेर सिंह खरकड़ा के भी पार्टी छोड़ने की चर्चा है। hisar जिले के uklana से टिकट के दावेदार शमशेर गिल ने भी पार्टी से इस्तीफा दिया है। तो वहीं गुरुग्राम के दो दावेदार जीएल शर्मा और नवीन गोयल ने भी पार्टी के खिलाफ बगावत करते हुए अपने समर्थक कार्यकर्ताओं की बैठक बुलाई है। चर्चा है कि हरियाणा भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष जीएल शर्मा कांग्रेस में जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि जब पार्टी सरकार में बिना खर्ची पर्ची के नौकरियां दे रही थी तो टिकट देने में ये पैमाना क्यों नहीं अपनाया गया। शर्मा ने कहा कि वह अगले दो दिनों में आगामी रणनीति पर फैसला करेंगे। भाजपा के उम्मीदवारों की पहली सूची में पार्टी ने नई मीटिंग विधायकों और हारे हुए विधायकों का टिकट काट दिया है, जो अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों में सक्रिय नजर आ रहे थे। हालांकि ऐसे कई मौजूदा मंत्रियों और विधायकों को टिकट दिया गया है, जिनके खिलाफ उनके क्षेत्र में सत्ता विरोधी लहर हावी है। सर्वे रिपोर्ट में ऐसा कहा गया है कि इन मंत्री और विधायकों की काफी खराब हालात बताई गई थी। बावजूद इसके वो लोग टिकट पाने में कामयाब रहे। भाजपा की लिस्ट जारी होने के बाद कई जिलों में पार्टी के पुराने नेता नाराज हैं। इनमें पूर्व मंत्री और विधायक भी शामिल है। पार्टी ने दल बदलू को उम्मीदवार घोषित किया है, जो पार्टी के कर्मठ नेताओं को रास नहीं आ रहा है। आपको बता दें कि सियासी जानकारों का मानना है तो अगले दो दिनों में एक दर्जन से अधिक नेता पार्टी के खिलाफ बगावत पर उतर सकते हैं। भाजपा ने ऐसे कई दल बदलू को टिकट दिए हैं जो कांग्रेस छोड़कर पार्टी में शामिल हुए थे। भूतपूर्व मुख्यमंत्री बंसीलाल की पोती और सांसद किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी को तो शाम से टिकट दिया गया है, तो वहीं पूर्व मंत्री अनूप धानक को uklana, पूर्व मंत्री श्री देवेंद्र बबली को टोहाना और राम कुमार गौतम को सिफो से टिकट दिया गया है। hisar से टिकट की दावेदारी जता रहे जिंदल परिवार को भी झटका लगा है। यहां से मौजूदा विधायक और सैनी सरकार में मंत्री कमल गुप्ता को फिर से टिकट मिला है, तो वहीं संजय कमलान, पूर्व जेल अधीक्षक सुनील सांगवान को भी टिकट दिया गया है। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।